दोस्तों, आप लोगों के लगातार कमेंट आ रहे हैं कुछ लोगों के कि मात्र दस हजार रुपए तक में कौन सा पीसी बिल्ड हो सकता है, यानी ओनली सीपीयू कौन सा बिल्ड हो सकता है। मॉनिटर कीबोर्ड छोड़ के हम बात करेंगे, काफी लोग इसके अंदर ऐड कर लेते हैं तो ऐसा संभव नहीं है। अगर आपको काम करना है तो दस हजार रुपए में कौन सा पीसी बिल्ड हो सकता है, दस हजार में क्या ही हो सकता है, लेकिन दस हजार में क्या हो सकता है, क्या बेहतर हो सकता है, उस पर हम इस video के अंदर बात करेंगे। और ये जो दस हजार का पीसी जो बिल्ड हो रहा है, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ देखने के लिए है। आप इस पर जितने सारे ऑफिशियल काम होते हैं, यानी माइक्रोसॉफ्ट Office के जितने सारे वर्जन हैं वो सारे के सारे चलेंगे, लेकिन हाँ विंडोज़ टेन सिर्फ इस पर चलेगा, इलेवन नहीं चलेगा, ये आपको ध्यान रखना होगा। साथ में ही जितने भी सारे बच्चे अगर सीखना चाहते हैं कोरल ड्रा, फोटोशॉप, ये सारा का सारा सॉफ्टवेयर इस पर अच्छे से चलेगा, बस बड़ी फाइल पे काम नहीं होगा, लेकिन बहुत ही अच्छा ये सारे के सारे जो भी मार्केट के काम है, फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं, ऑनलाइन काम करना चाहते हैं, कोई छोटी मोटी आपकी दुकान है, मार्केट में दुकान है लेकिन आपका बजट नहीं है, लेकिन आप ऑनलाइन काम वगैरह करना चाहते हैं, फॉर्म वगैरह फिलअप करना चाहते हैं, तो ये पीसी बिल्कुल उन सब काम को कर सकता है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है। आप इसको बिल्कुल बिल्ड कर सकते हैं अगर बजट कम है तो, क्योंकि ये लोगों की रिक्वायरमेंट है, नहीं से बेहतर है ये, क्योंकि इन सारे कामों को करने के लिए बिल्कुल भी दबने वाला नहीं है। आइए दोस्तों हम समझते हैं कि इसमें कौन-कौन सा हम पार्ट्स लगाने वाले हैं। इसे जानने के लिए आप इस video को लास्ट तक देखते रहें। पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि सारी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और मेरी रिक्वेस्ट है कि इससे नीचे की आप सोचिए नहीं, क्योंकि आज के रेट में वो काम नहीं करेगा और आपका पैसा नुकसान में चला जाएगा। अगर पीसी चाहिए, कम से कम में पीसी चाहिए तो कम से कम इसे बिल्ड कीजिए, इससे नीचे आप ना जाएं। आइए दोस्तों हम बात करते हैं। सबसे पहले हम प्रोसेसर की बात करेंगे। तो अपने टाइम का बहुत ही फेमस प्रोसेसर रहा है और आज भी बहुत जगह लोग काम कर रहे हैं इस पर। मार्केट में काफ़ी सारे दुकानों पर हमने देखा है, हमारे यहाँ ग्रामीण क्षेत्र में काफ़ी सारे दुकानों पर पुराने समय के जो कंप्यूटर हैं उस पर लोग धड़ल्ले से काम कर रहे हैं फॉर्म वगैरह फिलअप करने का, और उन सब में ये प्रोसेसर लगा हुआ है। और ये प्रोसेसर है इंटेल कोर I three का थर्ड जनरेशन बत्तीस चालीस प्रोसेसर लगा हुआ है और ये टू कोर फोर थ्रेड्स का प्रोसेसर होता है, बाईस नैनोमीटर पे बना हुआ है। जितने में भी है उतने में ये एक अच्छा प्रोसेसर है जो कि मात्र पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये में आपको ऑनलाइन मिल जाता है। एक बार आप इसको ऑफलाइन में भी ट्राई करें, आप जहां पर भी रहते हैं वहां के दुकान पर हो सकता है कि पाँच सात सौ रुपये में भी ये मिल सकता है आपको, जो कि बहुत अच्छा काम कर सकता है। उसमें लेकर के आप सेकेंड हैंड ही ये मिलेगा, यूज्ड ही मिलेगा, ये कभी खराब नहीं होता प्रोसेसर, आपको ध्यान रखना होगा, कोई भी टेंशन की बात नहीं है, आप लेकर के आप इसको यूज कर सकते हैं। इसके साथ में जो मदरबोर्ड लगेगा वो एच सिक्सटी वन लगेगा, जो नया अगर आप लेते हैं तो मदरबोर्ड नया ही बाय करें तो सही होगा। 2500 से 3000 रुपये में ये मिल जाएगा। ऑफलाइन ट्राई करें एक बार, हो सकता है कि और भी ये सस्ता मिले। अगर नहीं मिलता है तो मैंने ऑनलाइन का जो है अमेजोन का लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, इन सभी पार्ट्स का मैं लिंक दे रहा हूं, वहां से एक बार ट्राई जरूर करें। दोनों जगह टैली करके जहां पर सस्ता मिले वहां से आप जो है इसको मंगा सकते हैं। एच सिक्सटी वन मदरबोर्ड मैंने दो तीन लिंक दे रखा है, जो भी आपको सही प्राइस में मिले सारे ही सही है, जिसका प्राइस अच्छा हो वो आप बाय कर सकते हैं। बाकी इसके अंदर जो है D D R three RAM लगेगा, चार जी बी का रैम लगाएं, इससे ऊपर आपको जाने की ज़रूरत नहीं है इस सिस्टम के अंदर, क्योंकि इस सिस्टम से जो काम होने वाला है उसके लिए चार जी बी बहुत होता है। इससे ऊपर फालतू आपका पैसा वेस्ट होगा। आठ जी बी अगर इसके अंदर लगाते हैं तो ये जितने भी सारे काम की हम जिस काम की बात किए हैं उस काम के लिए टू जी भी बहुत है, लेकिन फोर जी लगाएं ये एनफ है, इससे ऊपर आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। जो मात्र आपको 800 से 1000 रुपए के बीच में मिल जाएगा नया, उसको आप बाय कर सकते हैं, इसका भी मैंने लिंक दिया हुआ है। उसके बाद जो है आप चाहें तो आठ जी बी भी लगा सकते हैं, अगर आपको चाहिए ही तो, मेरे हिसाब से कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी अगर आठ जी बी लगाते हैं तो 1800 से 2500 रुपये के बीच में ये पड़ेगा। उसके अलावा जो है इसके अंदर आप एस एस डी एक जरूर लगाएं ताकि बेहतर परफॉर्मेंस आपको मिल सके। हार्ड ड्राइव पर आपको बेहतर परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा। सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस के रूप में आप जो है हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए विंडोज 10 के लिए आप जो है एस एस डी लगाएं। साटा एस एस डी इसके अंदर आपको लगाना है, N V M E support नहीं करेगा, जिसके लिए एक सौ बीस जी बी बहुत होता है। विंडोज 10 के साथ में जितने भी सारे सॉफ्टवेयर हैं आपके, उस सारे के लिए एक सौ बीस जी बी बहुत होता है, इससे ऊपर भी आपको जाने की जरूरत नहीं है। और एक सौ बीस जी बी जो है 1500 से 2000 के बीच में मिल जाएगा, एक आप ये लगा लें। उसके बाद सेकेंडरी आप चाहें तो हार्ड ड्राइव वन टी बी का लगा लें, बाकी डाटाज वगैरह रखने के लिए कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन विंडोज़ के लिए आप जो है साटा एस एस डी ही आप लगाएं, उसी के अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करें, ज़बरदस्त काम करेगा ये जो है दोनों ही मिलकर के, यानी जो रैम है फोर जी बी और ये साटा एस एस डी मिलकर के आपका काम ये सारा का सारा जो है करा देगा, बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर दो सौ चालीस जी बी चाहिए तो वो भी मैं लिंक में दे रहा हूं, आप वहां से भी जो है दो सौ चालीस जी बी या फिर सिर्फ एस एस डी ही लगाना चाहते हैं तो चार सौ अस्सी जी बी जो है आप लगा सकते हैं, जो कि पच्चीस सौ से तीन हज़ार में मिलेगा। ये बेहतर हो सकता है। अगर हार्ड ड्राइव नहीं लगाना चाहते हैं तो चार सौ अस्सी जी बी जो है आप एस एस डी लगा लीजिए, बहुत अच्छा हो सकता है आपके लिए। और इस पर आप जो है डाटा को भी रख पाएंगे और अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को भी रख पाएंगे और सारे के सारे सॉफ्टवेयर भी इंस्टॉल कर पाएंगे। अलग से किसी भी हार्ड ड्राइव की जरूरत नहीं होगी और आपका सिस्टम बहुत ही स्मूथ चलेगा। हार्ड ड्राइव चाहिए तो हार्ड ड्राइव के भी मैं लिंक दे रखा हूं, आप वहां से ले सकते हैं। अब बचता है कैबिनेट यानी चेचिस, तो उसके लिए आप कोशिश करें कि आप अपने लोकल मार्केट में एक बार ट्राई करें। लोकल मार्केट में आपको 1500 से 1600 में एक अच्छी सी आपको इंटर या फिर जेब्रोनिक्स वगैरह का इस टाइप के बहुत सारे कैबिनेट्स आपको मिल जाते हैं। उसके अंदर पावर सप्लाई भी होती है, अलग से लेने की जरूरत नहीं है। यानी कि 1500 से 1600 में विथ पावर सप्लाई 450 वाट की पावर सप्लाई के साथ मिल जाता है।
और इस सिस्टम के लिए इससे ऊपर जाने की ज़रूरत भी नहीं है, जो कि ठीक ठाक मिल जाता है। अगर ऑफलाइन नहीं मिलता है तो ऑनलाइन में भी मैंने कुछ लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर ऑनलाइन में 2500 के आसपास मिलेगा, 2200 से 2500 रुपये में। अगर ऑनलाइन मंगाना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। साथ में कीबोर्ड माउस कॉम्बो का भी मैंने लिंक दिया हुआ है, मॉनिटर्स का भी मैंने लिंक दिया हुआ है। अगर मॉनिटर्स वगैरह चाहिए तो आप मॉनिटर्स भी बाय कर सकते हैं। लेकिन जो आपका सीपीयू बिल्ड होगा वो दस हज़ार रुपये में 100, 200, 400 ऊपर नीचे ऊपर नीचे में बिल्ड हो जाएगा। दस हज़ार के अंदर अंदर में ही बिल्ड हो जाएगा। अगर कुछ चीज़ें आप ऑफलाइन में ट्राई करते हैं तो और भी सस्ता ये हो सकता है। इससे कम, यानी जो मैंने प्रोसेसर बताया, जो ये कॉन्फ़िगरेशन जो मैं बता रहा हूँ, जो स्पेसिफिकेशंस बता रहा हूँ, इससे कम में आप ना सोचिए, आपका काम नहीं हो पाएगा, पैसा बर्बाद होगा। लेकिन इस पर जो है आप अभी भी काम कर सकते हैं, मार्केट में रह करके काम कर सकते हैं, कोई वीडियो एडिटिंग, गेमिंग वगैरह नहीं कर सकते, लेकिन काम जो आपको करना है वो कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट में अभी भी लोग इस पर काम कर रहे हैं। तो इस तरीके से इस पीसी को बिल्ड कर सकते हैं। दोस्तों video इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर वीडियो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।